Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी इस ड्रेस की cutting और स्टिचिंग दोनों, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। उसके लिए मैंने लिया है लाइक्रा का लाइनिंग और लाइक्रा का ही मेन फैब्रिक लिया है। फ़ेदर और सीक्वेंस है इस मेन फैब्रिक में। तो सबसे पहले मैं आपको लाइनिंग को cutting करके दिखाऊंगी। तो लाइनिंग को लेते हैं और लाइनिंग को हम इस तरीके से फोल्ड कर लेते हैं, जिसका आर्मोल मैंने लिया है 6.5 और डॉट पॉइंट लिया है 8.5। उसके बाद वेस्ट पॉइंट लिया है 12.5 और हिप 19.5 और सबसे लास्ट में मैं लेंथ लूँगी 32 इंच। तो इन सारे पॉइंट को हम स्ट्रेट लाइन से, स्केल से स्ट्रेट कर देंगे। स्ट्रेट लाइन बनाने के बाद हमें ये ध्यान रखना है कि हम लाइक्रा का फैब्रिक यूज़ कर रहे हैं, तो जो भी मेज़रमेंट है हमारा उसको हम फोर से डिवाइड करके जो आएगा वही एक्चुअल लेना है, उसमें कोई भी प्लस नहीं करना है। तो जैसे चेस्ट है सेवन इंच मैंने लिया है और वेस्ट मैंने लिया है सिक्स इंच और हिप मैंने लिया है एट इंच। तो जितने भी मेरे पॉइंट हैं उन सारे पॉइंट को हम लैग शेपर कर्व से मिला देंगे। सारे पॉइंट्स को मिलाने के बाद हम मार्जिन लेंगे, जितना हमें ज़रूरत है उसी की ज़रूरत के अकॉर्डिंग हमें उसमें मार्जिन लेना है। आप डेढ़ इंच का भी मार्जिन ले सकते हैं और दो इंच का भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। उसके बाद हम शोल्डर लेंगे और जैसा मैं अपनी हर वीडियो में आपको बताती हूँ कि बैक जो हमारा फ्रंट क्रॉस और बैक क्रॉस है वो लेना ना भूलना फ्रेंड्स। फिर उसके बाद हम नेक की cutting कर देंगे। बॉट नेक मुझे इसमें बनाना है तो मैं अभी इसमें बॉट नेक की शेप डालूंगी। लाइनिंग को भी हम बॉट नेक में ही cutting करेंगे। और उसके बाद मैंने जो ये फ्रंट पार्ट है, फ्रंट पार्ट को cutting कर लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको मार्जिन के साथ फ्रंट पार्ट को cutting करना है। फिर उसके बाद इसी लाइनिंग को रख के हम बैक पार्ट को भी इसी तरीके से cutting करेंगे। लाइक्रा का फैब्रिक है तो थोड़ा सा स्ट्रेच तो होगा, लेकिन आपको बहुत ध्यान से इसको cutting करना है। तो बैक पार्ट को भी उसी के ऊपर रख के हम cutting कर लेंगे। दोनों पीस को हमें इसी तरीके से cutting करना है। और जो हमारा मेन फैब्रिक है लाइक्रा का, उसके बाद इन दोनों पीसों को उसी के ऊपर रख के cutting करना है। अब हमारी दोनों लाइनिंगें cutting हो चुकी हैं और जहाँ पर भी हमारी स्ट्रेट लाइनें हैं उसी के ऊपर हमें कट डालना है। कट लगाना ना भूलना, ताकि हमें स्टिच करने में काफ़ी हेल्प मिलती है उससे। तो इस तरीके से हमें गले की भी cutting कर देंगे, फ्रंट वाले नेक की भी और बैक वाले नेक की भी। जो बैक का जो पार्ट है उसको और फ्रंट को दोनों को इक्वली आपको cutting करना है। और जो व्हील ट्रेसर होता है मार्क को ट्रेस करने का, उससे आप उस पर निशान लगा दीजिए, तो जो हमारा निशान है वो दूसरी साइड भी आ जाएगा।
फिर इसी तरीके से आपको लाइनिंग को मेन फैब्रिक के ऊपर रख के कट करना है। फ्रंट पार्ट को भी इसी तरीके से कट करना है और बैक पार्ट को भी। तो दोनों पार्ट्स को इसी तरीके से कट कर लीजिए और जो नोचेज़ हैं वो लगाना ना भूलना मेन फैब्रिक में भी, ताकि हमें स्टिच करने में आसानी हो। तो इस तरीके से दोनों लाइनिंग को इस तरीके से लगा लीजिए और जो सीधे वाली साइड है उसको हम अंदर की साइड रखेंगे और आर्मोल से नेक तक हमें इसको सिलाई लगानी है। तो आर्मोल से नेक तक आपको फ्रंट पार्ट पे भी सिलाई लगानी है और इसी तरीके से आपको बैक पार्ट पे भी सिलाई लगानी है। तो दो, दोनों पार्ट्स पे मैंने सिलाई लगा दी है, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी लगानी है और उसको सीधी साइड को पलट देना है। तो आगे वाले पार्ट को भी इसी तरीके से रेडी कर लीजिए और पीछे वाले पार्ट को भी आप इसी तरीके से रेडी कर लेना, बिल्कुल इसी तरीके से। फिर उसके बाद हम साइड वाली सिलाई लगाएँगे जो फिटिंग की हमारी सिलाई है, तो उसके लिए हम पार्ट को इस तरीके से खोल देंगे। फ्रंट वाला जो पार्ट है और लाइनिंग वाला पार्ट है उसको दोनों को अलग अलग कर लीजिए, फ्रंट पार्ट में भी और बैक पार्ट में भी। और जो हमारी बैक पार्ट की जो लाइनिंग है और फ्रंट पार्ट की जो लाइनिंग है, लाइनिंग लाइनिंग को आपको दोनों को एक साथ जॉइंट करना है और जो मेन फैब्रिक है उन दोनों को आपको एक साथ जॉइंट करना है। तो जहाँ पर आपने अपनी फिटिंग का निशान लगाया है उसी के अकॉर्डिंग आपको उतना मार्जिन लेकर दोनों साइडों से सिलाई लगानी है इस तरीके से ओपन करके। अगर हम इस तरीके से स्टिच करते हैं तो हमारा पूरा पीस अंडरग्राउंड बन जाएगा, कहीं पर भी कोई जोड़ जोड़ नहीं आएगा और ना ही हमारी कहीं भी कोई एक्स्ट्रा कपड़ा हमें दिखेगा। बिल्कुल रेडीमेड की तरह हमारा ये टॉप बनने वाला है। बस करना क्या है, आपको वीडियो को एंड तक देखना है, स्किप नहीं करना है। अब हम कंधी को जॉइंट करेंगे तो कंधी को भी अंडरग्राउंड ही जॉइंट करेंगे, तो उसके लिए हमने पूरे पीस को उल्टा कर दिया है। उल्टा करने के बाद हम जो भी शोल्डर हमारे दोनों फ्रंट वाला और बैक वाला जो शोल्डर है उन दोनों को हम इस तरीके से एक पट्टी को दूसरी पट्टी के अंदर से इस तरीके से निकालेंगे। देखिए ऐसे निकाल के और आपको उसको ऊपर से स्टिच कर देना है। तो आपको लेफ़्ट वाली पट्टी भी ऐसे ही लगानी है और राइट वाली भी, और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको आप कट भी कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से आप इक्वल करके कट कर लीजिए और पीस को सीधा कर दीजिए। पीस को सीधा करने के बाद आप देखेंगे कि जो हमारी पट्टियाँ हैं वो पट्टियाँ भी हमारी पूरी अच्छे से स्टिच हो गई हैं अंडरग्राउंड, और जो साइड की जो हमारी सिलाई थी वो भी हमारी नहीं दिखेगी, क्योंकि जो हमारा स्ट्रेचेबल फैब्रिक है वो हमें पूरा अंडरग्राउंड ही सिलना है। अब हम नीचे से टर्न करेंगे तो नीचे वाला जो फैब्रिक है उसको सीधा और सीधा आपको एक साथ जॉइंट करना है। इस तरीके से बिल्कुल गोलाई में आपको स्टिच कर देना है और थोड़ा सा पार्ट आपको छोड़ देना है ताकि हम उसको पलट सकें उस फैब्रिक को।
तो इस तरीके से हमारी पूरी सिलाई लग चुकी है। थोड़ा सा पार्ट आपका जो मतलब इतना कि आप उसको इजीली सीधा कर सकें, उतना पार्ट आपको थोड़ा सा खुला छोड़ना है, बिल्कुल इसी तरीके से जैसे मैंने छोड़ा है। और उसी पार्ट में से आपको पूरे फैब्रिक को बाहर की साइड करके और ऐसे आपको सीधा कर देना है। तो ये पार्ट इसी तरीके से सीधा हो जाएगा। और जो हमारा थोड़ा सा पार्ट हमने खुला छोड़ा था उसको आप आराम से तुरपाई से या फिर किसी भी तरीके से उसको स्टिच कर दीजिए ताकि वो आपको दिखे नहीं और खुलेगा भी नहीं, वो बिल्कुल पक्का हो जाएगा उसी तरीके से। तो हमारा जो ड्रेस है वो पूरा हमारा बनकर रेडी हो चुका है। तो आपको कैसा लगा मेरा ये ड्रेस, आप देख सकते हैं कि इसको पूरे को मैंने स्टिच करके अंडरग्राउंड कर दिया है, कहीं से भी कोई जॉइंट नहीं दिख रहा है, बिल्कुल रेडीमेड टॉप की तरह इसको बनाया गया है। तो तरीका मैंने आपको बता दिया है, आप एक बार ट्राई ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये ड्रेस कैसा लगा, आपको मेरा तरीका कैसा लगा। कोई भी आपको प्रॉब्लम हो या कोई भी आपको कुछ चीज़ें पूछनी हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Definitely I will reply your all comments. तो आपको ड्रेस कैसा लगा और मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.